मार्गी होतील शनी महराज, कुठे प्रगती, तर कुठे होईल त्रास, नमस्कार, में एस्टो गुरु डोक्टर जोती जोशी सर्व जोतीश प्रेमिय अब्भास अकांचा मनपूर्वक स्वागत करते हैं, अपन मार्गी होना रह शनी महराजान चा प्रभाव चा अब्भास करेता होत। मागेल भागार अपन वक्रिव मार्गी शनी महरादांच तसाच मेश रुषब मिथून या राशी वर त्यांचा प्रभाव समझुन गेतला। ते 20 अक्टोबर 2022 रोजी शनी महराज मार्गे होतील काही राशी ना तेंची शुब तर काही राशी ना शुब प्रभाव प्राप्त होतील। ते प्रभाव अपन उर्वरीत सर्वर राशी नुचार समझुन गेडारा होता। मनुन आच्चा बागाला शेवर परंत बगा। तसच ही शास्त्रिय महाईती तुमाला आवडले आस। तिला लाइक करा, शेयर करा, जय शनी देव अनुन कमेंट करा, जेडे करूं। इतरान परंत देखिली ही महाईती पोचू शकेल। करक राश, करक राशी चा दुरुष्टी ने विचार केला आस्ता। तिती पहतों, तर तो देखिल तेवी सक्टोबरोजी आसता है। त्या मुले गेल्याकाही द्युशान मदे करक जातकान चा घराज जे वादल उठातोते, त्या ताता थोड़ी सम्मेत आई। तरी सुद्धा, करक जातकानना सांगाव सवाटेल, कि अक्टोबर महिनात गर्यातिल प्रष्ण समस्या अधीक नतांता सोडुन द्या, पुडे बगु या पद्धतिने हाताल न तुमचा साथी अत्यनत आवशक रहील, असकर्ण स्थैंचा बहुष्या साथी उत्तम रहील तरी सुद्धा, तेवी सक्टोबर नंतर प्रष्णांची तिवरता ही बर्याबैकी कमी होईल, तुमचे साथी हा काल शुभ होईल, असा पन ठाम पने मनुशकत नसलो, तरी प्रष्णांची तिवरता ही नक्खीच कमी होईल, त्या मुले तुमे उच्छो परवाचा गिवुशकाल असा पन मनुशकतों, सीह राशी चा द्रुष्णी विचार केला आसता, शनी महराज राशी साथी 66 सब्तमे शायत सद्याते 6 स्तानात वक्री अवस्तेत विराजबाना है, पत्रिके तिल 6 स्तान है उपचे स्तान असले बोए, शनी महराजानना विशेशता हा म आनोत, त्या मुले यहा काल, सीह जातकान साथी बर्या पईकी उत्तम सुरुआ है असा पन मनुशकतों, शत्रुन चा विनाश करना, स्पर्दकानना माघार गहला लावन, ही सर्व शुभ फळ तैनना प्राप्त होतोते, त्याचा आनंद ही तैननी नक्किच गितला से, मात् पंच में शानी आस्ट में शाहेत, थोड क्यात, शस्टी शानी आस्ट में शे दोन मोठे ग्रह वक्री, ही एक मोठी नकारात्मक बाप बनताईल, शनी महराज शस्ट स्तानात वक्री, और गुरु महराज आस्टम स्तानात वक्री, त्या मोजे ताचे काही दूश प्रभाव सीह जाता कानवर नखिछ होतोते हैं। तैता परण्त राशी स्वामी असले ले रवी ग्रहला बल होता। अने इक वेला इतर ग्रह ना किती बल असले। मात्र राशी स्वामी ला जर बल नसेल। तक ग्रहां च्या शुभस तिती चा अनंद किवा लाब गेता एतना है। तसच राशी स्वामी शुभस्तितित असेल तरी इतर ग्रह नकारात्मक्स्तितित जर्यसले तरी शुभपढ़ प्राप्त होता था। तुन थुपाला थोड़ीशी सावली प्राप्त होई असा आपन मनुशक तो जी सिहा जातकान साथी एक मोठी बावस है। वस्तेत विराजबाना है। आता ते मारगी होती परिणामी गेली काही दिवस संतती तुमचा बोलन्या कडे दुरलक्ष करत होती। ती आता तुमचा एकाला लागेल। गरातील वादलल शांता उती। खरसांगाईचा तो तुमचा भाषेत नको ते उड़ी उग्रता आलेलिया है। तया उग्रतेला जर तुम्हे आवरगातला तर तुमचे अर्धे प्रश्ण तसे ही कमी होना रहेत। मात्र या सर्वकालात जसा आपन पाहतो की मंगल ग्रह मिथून राषेता है। तयाची चतुर्त रुष्ठी तुमचा राशी वर पड़ता है। या कालात तुमचा राशी स्वामी जरी प्रबल असला। तरी दुतियेश पंजे वाली चा कारक शुक्र असता है। तुरुतिय स्थानात रवी और केतु सारके प्रबल उग्रग्रह, रवी उग्रग्रह और पापग्रह केतु विराजमाना है। तया मुले या कालात कन्या जातका नीजर आपले भाशेवर नियंद्र न्ठेवला। तदुष्प्रभाव नक्किच कमी होतील। मात्र, मिलाकारन प्रचंड संतापोन, प्रत्यक गोष्ट नकारात्मक वाटन, नकारात्मक विचार करन या अंतरीक भावना तैंचात मेर्बान होतील। मन्जे प्रश्ण खर चस्ती लसना ही मात्र तुमचा संतापा मोले ते प्रश्ण तुमाला मोठ्या सरुपात जाडवतील। मनुन कन्या जातकानी याबाबिन कड़े लक्ष दिल तर प्रश्णाची ते उरता ही खूप मोठ्या प्रामानात कमी हो शकते। तसच मारगी हुनारे शनी महाराज तुमाला निष्चितत सहकार्य करतील। तूल राशी चा दुरुष्टिने विचार केला असता। शनी महाराज राशी साथी चतुर्थे शाणी पंजमे शाहेत। मन्जे केंद्रव त्रिकोण या दोन महतोपुर्ण स्थानांच स्वामित्वत अचा कड़े आए। त्या मूले तूल राशी साथी शनी महाराज कारक ठरतात। ते सद्या चतुर्थ स्थानात वक्री अवस्थेत विराजबाना है। चतुर तातील शनी डहिया निर्मान करतो हुआ। मन्जे तूल राशी साथी डहिया शुरुआ है। असे डहिया निर्मान करणारे शनी महराज वक्री अवस्तेता है। आता ते मारगी होतील। त्या मुले कुठे दरी त्यांचा प्रभावात शुभता निर्मान होली। मागिल घरात जे सुरू होता कि एक मेकान कडे जानिव पूर्व दुर्लक्ष करना, कुणी ही कुणाच न एकड़ या वातावरनाद बदल गढ़ू नेल। मात्र, तुमझा चतुरत स्तानावर शत्रू राशितल्या मंगल घराची दुरूष्टिया है। मंगल घरह तुमझा पत्र केला कारप नाही। त्या मोले घरातिल वातावरन सौम्य होईल मात्र, शान्त, सुखद होईलाच असापन मनुशकत नाही। तूल जातकाता अन्यक वया घरातिल वाता औरन खुप उत्तम पड़े लागता। करण तो त्यांचा नैसर्गीक सभावा है। सर्वानना सोबद गिहुन चालना योग्यतो सम्तोल साद्न हा तूल जातकांचा मोल गुंदर्मा है। त्यां स्वभावाला राशी स्वामी मदद करित अस्तों। मात्र तूल राशी चा स्वामी शुक्र ग्रह प्रथम निची चाहुता और आता तो अस्त देखिल अस्ता रहे। महत्वाची बाब बंजे स्व राशी तेव नहीं तो अस्ता है। त्या मुले तो आपली फार्शी शुब फळ देवुशक नाना है। एकंदरित, तूल राशी साथी देखिल बर्यापईकी संघर्शाचा कारखंडा है। कि वह शनी महाराज वक्री अवस्ते तुन मारगी हुणा राहेत। आणि ते त्रासाची ती उरता नक्कीच कमी करतील। अत्यांत महत्वापुर्ण बाब मंचे। तुम्हें जा राजुनेही आपला या यूटूब चानलला सब्सक्राइब के लेला नसे। तर आजाव शक्रा। जोतिश शास्त्रा तिल नव नविन महिती गहुण आमाला तुमचा परंत पोस्ताई। बेल आइकॉन दापैला विश्रू नका। मंजे नविन उडियो अपलोड जाला कि लगेश तुमाला करूशके। जोतिश शास्त्रा वर माजी सहा पुस्तक प्रकाशिचा लेली आहे। जात शास्त्रीय महिती अत्यनत साध्या आणी सुप्या बाशेत उपलब्दा आहे। तैंचा लाब ग्यावा। रुष्छिक राशी चा दृष्टिने मिचार केला अस्ता। सनी महराज राशी शाटी तुरतिय शनीचा धुर्चेश आये। सद्याताई ध्या तुरतिय आ उपचै स्तानात वक्री अवस्तेत आहे। उपचे स्थान असल्या मुले ते शनी महराजान ना विशेश मानोत। त्या मुले तेथिल शनी महराज व्रुष्चिक जातकान शुभफर प्रदान करीता है। गड़त होता, त्या ताता बदल गड़ नेई, रुष्चिक जातकांचा बापती थोड़ी दोक्याची सुचना मन्जे, सब्तमेश असलेला शुक्र अस्त असुन व्येस तानाता है, त्याचा वर्षनी महरादांची दुरुष्टी आहे, मन्जे वैवाहिक सोक्याचा बाप ना कारात्मक प्रभाव या काया तुमचावर राहील, मनुन दुरुष्चिक जातकांची या बापती थोड़ी कालजी घ्यावी, धनुराशी चा दुरुष्टी ने विचार केला स्ता, शनी महराज राशी साथी धने शानी तुरुतिये शाहेत, सद्याते दुटीये स्ता वक्री अवस्तेत विराजबाना है, त्या मुले धनुराशी चे जातक आमची साडे साथी केवा संपेल, असा प्रश्ट विचाराईला लागले आहेत, करन जोड़ पा साथ नोव अर्शान पसुन धनु जातकांना साडे साथी चात्रास सहन करावा लागतो है, शनी महरास पुडे गेले पुन्हा मागे आले, या पद्धतिले तैंच गोचर शुरू होत, त्या मुले धनुराशी ला काही दिवस साडे साथी संपली और पुन्हा लागले, परिन आमी धनु जातके साडे साथी ला अत्यन्त कंटाल ला सार्के जाले आहेत, एकदा गेलेली साडे स साथी तैंच पुन्हा लागले, अर्थात या जास्त करून मना तिल भीती मोठी ठरते, करन साडे साथी विशयी समझ बेक्षा गरिसमझ जास्त पसर लेले आहेत, सरवानना साडे साथी त्राज जायक जातना ही, ही बाप देखिल लक्षात क्या, आता वक्री असलेले शनी म महराज बार्गी होना रहेत, त्या मुले साडे साथी चात्रा सत्यंत कमी होई, किम्म हुना, शनी महराज जाता जाता, धनु जातकाना काई लाब निश्चित पणे देवन जाती, 17 जानिवरी दो नजार तेविस रोजी, धनु राशी ची साडे साथी संपना रहे, आता मार अलगी होनारे शनी महराज साडे साती चा फार्शात राज देडा नाही, आणि मुणु धनु जातकानी या गोश्टींची अधिक चिंता करूने, मकर राशी चा दोश्टी ने विचार केला असता, शनी महराज राशी स्वामी आणि धने शाहेत, सद्या, शनी महराज क्रिय वस्तेत विराज बाना है, त्या मुले गिलिया नेक दिवस, मकर जातकांचा राग नावर होतोता, माजाज बाप्ति का साप्रश्ट तेरना सार्खा पड़तोता, तिवा तैसी मान्सिकता तयार जालेली ओती, रोज सकाली जोपितु नुटला नंतर, अपलाज बाप जेवा आपनासलेली परिस्तिती स्विकार तो तेवा मार्ग नक्कित सापड़तात, और प्रगती चे मार्ग प्रशस्त होतात, त्या मुले मार्गी होनारे शनी महराज, मकर राशी साथी प्रगती चे मार्ग प्रशस्त करणारा है, कुम्ब राशी चा द्रुष्टिने वि उपर यहारे ठरतों, जो या कालात कुम्बज आतकान्ना करावा लागता है। त्यात शनी महराज वखरी असले मुले संगर्शाची ती। रता वाडलेली होती। मातरा आता तै मार्गी असले मुले वेश वेया तत्राहिल। परन्तु त्याची त्यूरता कमी होईले। मारगी होणारे शनी महाराज त्यानना ध्धन लाब देती। जे कुम्बजातक नोक्री साथी प्रेत्न करी ताहेत। त्यानना ती आन पेक्षित पने प्राप्त हुईले। किवा तैंचा प्रेत्नानना यश्मेल। सोब्यात भाग्यी और उद्धी गडु जेल। ले तरी कोटुम्बिक दुरुष्टी ने ते अशंतोष निर्मान करीता है तो मीन राशी चा दुरुष्टी ने विचार के लास था शनी महराज राशी साथी लाभेश आणी वेश आहे सद्ध्या ते लाभस्तानात वक्री अवस्तेत विराजबाना है त्या मुले मीन जातक सथी बर्यापई की सुखद स्तिती मनता है राशी स्वामे राशीत विराजबाना है लाभेश शनी महराज लाभस्तानात विराजबाना है जोतिश्टी अमानुसार लाभस्तानात सर्व ग्रह शुब फळ देता त्यात शनी महराज वक्री असल्या मुले तीवर तेने प्रदान करना राहेत, मात्र इतर सर्व राशी चा तुल्नेत मीन राशी ला मार्गी शन ही महरादांची बर्याप इकी शुब पढ़ मेतील। मात्र कुटुम्ब स्थानात विराजमान असलेले हर्शल राहू अने अस्तम स्थानात विराजमान असलेले रवी केतु। हे ग्रह अर्थले अर्चणी संगर्ष गरातील वाद तुमचा सथी निर्बान करूशब्तात। मीन जातकान्ना अपल्या बुद्धीने यातुन मार्ग काड़ाईचा आहे और प्रगती साधाईची आहे। एक अंदरीक मार्गी होनारा शनी महराजांचा राशी नुसार प्रभाव समझुन घेना साथी ही माहिती पुरेशिया है। अपन्थाम्बुया पुडिल भाकात जुति शास्त्रातील अशास नविन माहिती सह पुन्ना बेटुया। एक महत्वाची सुस्तनामन जे कोणी ही फोन करूनाय मी फोन उसलूशकता ही। काही का मसेल तो तुम्ही माला वाट्सपला मैसेज करूशकता। कमेंट सेक्षन मदे कमेंट करूशकता। त्यानुसार मी तुमाला रिप्लाइ देनाचा नक्कीच प्रयत्न करेल। धन्यवाद, शुभम भवतु, जय जोतिश। यूटूपची कार्य प्रणाली ही मुख्यता हा। चैनल ला लाइक, सब्सक्राइब यावर चालते। प्लेज, लाइक, शेर, एंड, सब्सक्राइब दी चैनल। आणि हो, बेल आएकाउंट दापाइला विस्ट्रूमेका। धन्यवाद, शुभम भवतु।